दोस्तों अभी हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना फेसबुक ओपन कर रखा है। और आप देखिए यहाँ पे हम स्टोरी पे क्लिक करते हैं। देखिए स्टोरी पे क्लिक करते हैं, ये ये यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये तो सिंपल स्टोरी है। और ये देखिए इस टाइप का स्टोरी आप काफ़ी लोगों का देखते होंगे फेसबुक पे। यहाँ पे इमेज आपको दिखता है, साथ में यहाँ पे यूट्यूब का लिंक यहाँ पे आपको दिखता है और लिखा होता है क्लिक ऑन the link. आप देखिए यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे विजिट लिंक आता है और इस पर क्लिक करते ही ये क्या होगा कि यहाँ पे ये जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पे रीडायरेक्ट कर देता है। और इस वजह से क्या होता है, मान लीजिए कि अगर आप यूट्यूबर हैं तो आप अपने वीडियो को वहाँ पे प्रमोट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम आ चुके हैं, अब हम इसको यहाँ पे लाइक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे साइन इन बोल रहा है तो यहाँ पे लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो शेयर कर सकते हैं। इस तरीके से आप वीडियो का जो रीच है वह बढ़ा सकते हैं जेन्युइन तरीके से। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है, देखिए जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है कि ये फेसबुक पे बहुत लोग आप देखते होंगे कि स्टोरी में लिंक डालते हैं, लेकिन यहाँ पे लिंक डालते कैसे हैं वो किसी को पता नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम वही बात करने वाले हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि प्रकाश। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर रेगुलर जेन्युइन कंटेंट मिलती है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो।
तो दोस्तों हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि वो लिंक आप अपने फेसबुक पे स्टोरी में कैसे ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे इसका कुछ बेनिफिट्स दिखाता हूँ। देखिए एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे आप ये जो पोस्ट करते हैं फेसबुक पे, जैसे चलिए हम अपना वाला ही देख लेते हैं। चलिए ये प्रोफाइल पे हम क्लिक करते हैं और अब यहाँ पे हम आते हैं अपने पोस्ट पे। तो ये देखिए यहाँ पे ये मैंने ये सत्रह घंटे पहले देखिए आप यहाँ पे दिखा रहा है ये पोस्ट मैंने किया था। आप देख सकते हैं इस पे टोटल ग्यारह लाइक मिले हैं सत्रह घंटे में। आप देखिए यहाँ पे सत्रह घंटे में सिर्फ ग्यारह लाइक। और अब हम आते हैं स्टोरी पे। स्टोरी पे देखते हैं कि कितना है। देखिए यहाँ पे 18 घंटा हुआ है और देखिए इक्यासी लाइक आ चुका है। आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा आपको यहाँ पे प्रॉफिट होता है स्टेटस में। स्टेटस में अगर आप लिंक डालते हैं तो ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, अगर आप पोस्ट करेंगे तो वहाँ पे बेनिफिट ज़्यादा नहीं मिलता है। इसका रीज़न क्या है कि जो स्टेटस हम लगाते हैं, अगर पब्लिक लगाते हैं तो जो आपके फ्रेंड नहीं है वो लोग भी यहाँ पे देखते हैं। एक तरह से आप कह सकते हैं कि जैसे आप रील्स यहाँ पे देखते हैं, अदर लोगों का रील्स देख लेते हैं, वैसे ही स्टेटस सब हर किसी को दिखाई देता है। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा रीच मिलता है। आप देखिए लगाते कैसे हैं वो मैं आपको तरीका बताता हूँ। आपको सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले तो आपको यूट्यूब पे आना है। आप देखिए यूट्यूब पे आने के बाद आपका जो भी वीडियो है आपको उसको कैसे लगाना है मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपको उसका लिंक कॉपी करना है। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे आप मान लीजिए ये वाले यहाँ पे आप वीडियो देख रहे हैं, तो इसका लिंक अगर हमें लगाना है तो इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए ये तीन डॉट पे क्लिक कर लेते हैं और ये शेयर पे क्लिक कर लेते हैं और अब यहाँ पे कॉपी लिंक करते हैं। देखिए ये हमारा लिंक कॉपी हो चुका है।
और अब हम इसको क्या करेंगे, देखिए इसको यहाँ पे लगाने के लिए, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि इसको आपको अगर स्टोरी में लगाना है तो इसके लिए आपके पास इसका थंबनेल होना ज़रूरी है। और मुझे लगता है कि शायद इसका थंबनेल मेरे पास इस समय नहीं है, तो हम इसको क्या करते हैं, इसको यहीं पे रहने देते हैं।
अब देखिए दोस्तों,
तो यूट्यूब पे आने के बाद आपको जो भी वीडियो का लिंक आपको यहाँ पे लगाना है वो कॉपी करना है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे हम वो लिंक अपना चेक कर लेते हैं। पहले हम देख लेते हैं कि हमारा चैनल कौन सा है यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे दूसरा चैनल है, तो हम इसको क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए ये वाला वीडियो है रवि व्लॉग टू एम, ये मेरा ही चैनल है, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। और आप देखिए इसका यहाँ पे लिंक हमें कॉपी करना है, तो शेयर पे क्लिक करेंगे और ये लिंक ये हमने कॉपी कर लिया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब हमको आना है अपने फेसबुक पे। तो चलिए इसको हम बैक कर देते हैं और फेसबुक ओपन कर लेते हैं। आप देखिए फेसबुक मैंने ओपन कर लिया है। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आप जो भी वीडियो का लिंक कॉपी करेंगे उसका थंबनेल आपके पास ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इमेज में आपको थंबनेल लगाना होगा। अगर आप यहाँ पे कोई और थंबनेल लगाएंगे तो शायद उससे आपको उतना अच्छा वहाँ पे रिस्पॉन्स ना मिले। देखिए यहाँ पे क्रिएट स्टोरी पे क्लिक करेंगे और अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें वो थंबनेल सबसे पहले अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आपको यहाँ पे थंबनेल दिख रहा है, ये हम थंबनेल यहाँ से ले लेते हैं। देखिए ये यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये ये यहाँ पे थंबनेल है हवा महल हजारीबाग व्लॉग, ये मैंने यहाँ पे थंबनेल बना रखा है। और लिंक कैसे लगाना है वो देखिए, ये थंबनेल अटैच हो गया है। अब यहाँ आप देख सकते हैं सी मोड लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो आपको लिंक दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे एंटर लिंक वाला जो बॉक्स है इसमें आपको लिंक यहाँ पे पेस्ट करना है और अब यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है। देखिए ये हमने ऐड पे क्लिक कर दिया है और अब हम इसको क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे लिंक अटैच हो चुका है। अब इसको हमें शेयर करना है। आप चाहें तो इसको देखिए सी मोड पे क्लिक करके इसको टैग भी कर सकते हैं। अगर किसी पीपल को टैग करना है कर सकते हैं, हमें यहाँ पे टैग नहीं करना है। चलिए शेयर पे क्लिक करते हैं। अब देखिए मैंने शेयर पे क्लिक कर दिया है और ये जो हमारा स्टेटस अभी लगा है, देखिए यहाँ पे योर स्टोरी वाज शेयर्ड लिखा हुआ आ रहा है, क्लिक कर लेते हैं। और अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमने स्टेटस लगा दिया है और यहाँ पे ये जो लिंक हमने कॉपी किया था यूट्यूब का वो आ चुका है। देखिए कैसे दिखेगा उसको देखने के लिए देखिए यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे व्यू लिंक पे आएंगे और देखिए यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमें यूट्यूब पे रिडायरेक्ट कर देता है। और आप देख सकते हैं कि हमारा जो यूट्यूब वीडियो था वो यूट्यूब वीडियो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से फेसबुक पे आप अपने यूट्यूब का या किसी और सोशल मीडिया का आप लिंक यहाँ पे डाल सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में नए टॉपिक से, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।